पंद्रहवीं विधानसभा के पंचम सत्र की कार्यवाही सोमवार को अनिश्चित काल के लिए स्थगित कर दी गई। इस दौरान विधानसभा में कुल तेरह विधेयक पास हुए। शुरुआती आठ विधेयक में विपक्ष मौजूद रहा, आखिरी पाँच विधेयक में विपक्ष गैर मौजूद रहा। ये पाँच विधेयक सोमवार को पेश किए गए थे। सरकार की ओर से भिखारियों और निर्धन व्यक्तियों के पुनर्वास संशोधन विधेयक 2020 को लेकर जब विपक्ष ने इस पर बहस करने की बात कही तो सदन में जोरदार हंगामा हुआ। नेता प्रतिपक्ष राजेंद्र राठौड़ ने वेल में जाकर हंगामा शुरू कर दिया। इस पर स्पीकर जोशी की उपनेता प्रतिपक्ष राजेंद्र राठौड़ और किरण माहेश्वरी के बीच तीखी नोकझोंक भी हुई। हंगामे के बीच संसदीय कार्य मंत्री शांति धारीवाल ने राजेंद्र राठौड़ को सदन की कार्यवाही से बाहर निकालने का प्रस्ताव भी रख दिया और स्पीकर जोशी ने इस प्रस्ताव को स्वीकार कर लिया। इस पर बीजेपी विधायकों ने वेल में जाकर हंगामा किया और धरने पर बैठ गए। इस दौरान विधानसभा की कार्यवाही चार बार स्थगित की गई, लेकिन फिर भी मामला शांत नहीं हुआ। तो फिर नेता प्रतिपक्ष गुलाबचंद कटारिया ने यह कहते हुए सदन की कार्यवाही से बहिर्गमन कर दिया कि सरकार की ओर से पहले आठ बिल लाने की बात कही गई थी, लेकिन सरकार अचानक पाँच विधेयक और ले आई और इन बिलों पर चर्चा भी नहीं करना चाहती। विपक्ष के वॉकआउट के बाद संसदीय कार्य मंत्री शांति धारीवाल ने भी राजेंद्र राठौड़ को सदन की कार्यवाही से बाहर निकालने का प्रस्ताव वापस ले लिया। इसी दौरान बाकी रहे विधेयक भी सदन में पारित हुए। वहीं दूसरी ओर स्पीकर सीपी जोशी ने अपने बयान में कहा कि कोरोना संक्रमण के कारण इस बार शून्यकाल और प्रश्नकाल नहीं रखे गए हैं।